Hey guys, welcome back to teams for win YouTube channel. इस वीडियो में हम प्रीव्यू कर रहे हैं बिग बैश लीग का मैच जो कि होबार्ट हरिकन्स और सिडनी सिक्सर्स के बीच में खेला जाने वाला है ऑरोरा स्टेडियम लॉन्सेस्टन में। सो, इसी के रिलेटेड जितने भी जो है स्टैट्स हैं, फैक्ट्स हैं, वो सारी चीज़ें मैं आपके सामने शेयर करूंगा। ज़रूर जो है वीडियो को पूरा देखें एंड तक, तो आपको ज़रूर जो है हेल्प मिलने वाली है थोड़ी बहुत। तो ज़रूर जो है वीडियो को बिना स्किप करे देखना, और एट the end अगर वीडियो अच्छा लगता है, इन्फॉर्मेटिव लगता है, तो ज़रूर जो वीडियो को लाइक करो, और अगर कोई चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब कर सकता है। और telegram पे फॉलो नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन और जो है पहला कमेंट में डायरेक्ट लिंक है, वहाँ से भी आप पहुँच सकते हैं रेगुलर अपडेट्स के लिए। अगर आप डायरेक्ट लिंक से नहीं पहुंच पाते हैं तो सर्च करके भी ज्वाइन कर सकते हैं। TEAMS4WIN आपको जाके जो है सर्च बार में डालना है telegram पे और अंडरस्कोर डालना है, then उसके बाद आपको बस ए एल लिखना है। तो यहाँ पे एक चैनल आपको दिखेगा sixty five to sixty six thousand के अराउंड आप जब ज्वाइन करेंगे तो मे भी हो सकता है। सो इस वाले चैनल को ही ज्वाइन करना है, TEAMS4WIN आलोक करके जो है नाम है। सो, यहाँ पे जो है आपको टीम्स मिलेंगी और सारे स्पोर्ट्स यहाँ पे कवर किए जाते हैं, तो ज़रूर जो है आप यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं। नीचे ज्वाइन का बटन आपको दिख रहा होगा, तो इसी बटन को प्रेस करके आपको जो है यहाँ पे ज्वाइन हो जाना है। ये बटन ज़रूर ध्यान से प्रेस कर देना। आप अगर डायरेक्ट लिंक से भी पहुँचते हो तब भी आपको ज़रूर जो है ये बटन प्रेस करके रखना है, और जो है आप अगर चाहते हैं तो पिन टॉप भी हमारा चैनल जो है कर सकते हैं। Okay so that being said हम आगे बढ़ते हैं। प्री मैच नोट्स आपके सामने हैं, आप देख ही सकते हैं। वेदर इन्फो की मैं बात करूं तो क्लाउडी कंडीशन रहने वाला है, थोड़ा बहुत जो है यहाँ पे ड्रॉप हो रहा है टेम्परेचर, जैसे कि लास्ट के कुछ मैचेस में हमने ऑलरेडी देखा है। ऑस्ट्रेलिया में थोड़ा बहुत जो है अभी कंडीशंस जो है ठंडा चल रहा है, तो यहाँ पे थोड़ा बहुत हेजी वेदर देखने को मिल सकता है। तेरह डिग्री सेल्सियस के आसपास का जो है टेम्परेचर रहने वाला है ऑन वेन्यू, तो ज़रूर जो है एक बार ध्यान रखना, बारिश का भी कहीं ना कहीं इंटरप्शन हो सकता है। हर मैच में आपको चेक करना चाहिए वेदर, वैसे देखा जाए तो टॉस के बाद भी आपको एक बार चेक ज़रूर करना है, या हम अपडेट दे देंगे telegram पे, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से भी आप पहुँच जाना। पिच रिपोर्ट भी आपको telegram पे एक्यूरेटली मिल जाएगी मैच से पहले। अभी एज ऑफ नो जितना जो है हमें फोरकास्ट जो है पिच का भी मिला है, उस हिसाब से देखा जाए तो यहाँ पर जो है रिसेंट में कुछ मैचेस खेले गए हैं और वुमेन बिग बैश लीग के खास करके मैचेस खेले गए थे, वहाँ पर काफ़ी डिसेंट टोटल बनाया था। होबार्ट हरिकेन और मेलबर्न रेनेगेड्स का एक मैच था जहाँ पे दो सौ का टोटल I guess बना था, एक सौ नब्बे या दो सौ का टोटल था और चेज भी हुआ था। सो पॉसिबली यहाँ पे जो है अच्छे रन्स बन रहे हैं, तो ज़रूर जो है आप यहाँ पे बैटिंग अच्छा खासा एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं। और अगर बॉलर्स जो है वो अपने लाइन एंड लेंथ को पकड़ के चलते हैं तो उनको भी काफ़ी अच्छे अमाउंट में सक्सेस मिल सकती है। अगर मेंस के मैचेस की मैं बात करूँ तो पांच मैचेस सिर्फ खेले गए हैं और जिसमें से चार बार बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने जीता है और एक बार बैटिंग फर्स्ट। सो ज़्यादा मैचेस नहीं है तो हम यहाँ पे ज़्यादा एक्यूरेटली किसी भी चीज़ को कंक्लूड नहीं कर सकते हैं। ओके, अब अगर स्कोर पैटर्न एक बार देख लेते हैं, दो हज़ार बीस में यहाँ पे जो मैच हुआ था हरिकन्स वर्सेस स्ट्राइकर का, और इस मैच में जो यहाँ पे चेजिंग साइड ने विन किया था स्ट्राइकर्स ने, और उससे पहले जो स्ट्राइकर्स वर्सेस हरिकन्स का मैच है यहाँ पे डिफेंडिंग साइड ने विन किया।
और हरिकेन्स वर्सेस स्ट्राइकर्स का दो हज़ार उन्नीस का मैच है, यहाँ पे चेजिंग साइड ने विन किया। दो हज़ार अठारह में स्कॉचर्स वर्सेस हरिकेन्स का मैच है, यहाँ पे चेजिंग साइड ने विन किया। दो हज़ार सत्रह का मैच एक सौ छियासठ बना के थंडर्स ने जो हरिकेन्स को जो हरिकेन्स को जो है यहाँ पे ऑल आउट किया और सत्तावन रन से मैच को विन किया। तो ओवरऑल बहुत ही ज़्यादा जो यहाँ पे पेंडुलम कभी इधर तो कभी उधर जा रहा है। सो यहाँ पे डिफेंड भी किया जा सकता है और चेज भी किया जा सकता है, लेकिन जो ओवरऑल रिकॉर्ड है वो चेजिंग साइड के फेवर में काफ़ी अच्छा जो यहाँ पे दिखता हुआ मेरे को लग रहा है, काफ़ी डिसेंट है। ओके, और अगर लास्ट के पांच मैचेस में अगर देखूं मैं यहाँ पे बॉलर्स ने क्या किया है तो उनसठ विकेट्स उन्होंने निकाले हैं, जिसमें से अठारह का कंट्रीब्यूशन स्पिनर का और इकतालीस का कंट्रीब्यूशन पेसर का रहा है। और ओवरऑल सेकंड और फर्स्ट इनिंग में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है और पेसर्स ही डोमिनेट कर रहे हैं। बॉलिंग में देखा जाए तो स्पेसिफिकली आपको पेसर्स अपनी टीम में इन्वॉल्व ज़्यादा करने हैं। आगे बढ़ते हैं, टीम्स इस वेन्यू पे कैसा करती हैं वो भी देख लेते हैं। सिक्सर्स ने इस वेन्यू पे ज़्यादा मैचेस नहीं खेले, ज़्यादा का खेले ही नहीं है बेसिकली मैचेस यहाँ पे। तो पांच मैचेस जो है यहाँ पे होबार्ट हरिकेन्स ने खेले हैं और उसमें से चार मैचेस उन्होंने हारे हैं, तो यहाँ पर रिकॉर्ड इनका उतना खास नहीं है। सो दोनों ही टीम्स यहाँ पे जो है थोड़ा बहुत अपना, एक टीम तो पहली बार खेल रही है इस वेन्यू पे, और अगर आप होबार्ट की बात करो तो उनके यहाँ पे काफ़ी अच्छे जो है रिकॉर्ड्स नहीं है। अब रिसेंट जो मैच है उसके ऊपर नज़र दौड़ा लेते हैं। हरिकेन्स वर्सेस स्ट्राइकर्स का जो मैच ऊपर आपने स्कोर देखा था, यहाँ पे स्कोर कार्ड में मैकडर्मट का परफॉर्मेंस आपको देखने को मिल रहा है। और देखा जाए तो टिम डेविड हैं जिनका बैटिंग से काफ़ी डिसेंट परफॉर्मेंस है और रिसेंट फॉर्म भी इनका काफ़ी तगड़ा रहा है। प्रैक्टिस मैच में इन्होंने I guess thirty plus run बनाए हैं। एक ही इनका स्टार्स के अगेंस्ट एक प्रैक्टिस मैच हुआ था, उसमें जो है इन्होंने रन्स बनाए थे। और उसके अलावा बॉलिंग से देखो तो Scott Boland, Riley Meredith, Nathan Ellis और डार्सी शॉर्ट ने बॉलिंग कराई थी, जिसमें से एलिस और जो है बोलैंड को विकेट भी मिले थे। दो हज़ार बीस में एक मैच है जिसमें हरिकेन्स को चेस करना था और वो दस रन से चूक गए थे। और इस मैच में जो है परफॉर्मेंस बैटिंग से मैकडर्मट अगेन काफ़ी डिसेंट रहे थे और बॉलिंग से देखा जाए तो स्कॉट बोलैंड और नेथन एलिस अगेन ये दो प्लेयर ने जो है परफॉर्म किया था। दो हज़ार उन्नीस और अठारह के मैचेस के ऊपर भी नज़र देखते हैं तो यहाँ पे मैथ्यू वेड का काफ़ी सही परफॉर्मेंस देखने को मिला और डार्सी शॉर्ट दोनों ही दोनों मैच में जो है काफ़ी डिसेंट परफॉर्म कर रहे हैं। और बॉलिंग से रेले मेरेडिथ और डार्सी शॉर्ट का जो है एक मैच में परफॉर्मेंस है। दो हज़ार सत्रह के मैच में ज़्यादा रिकॉर्ड्स नहीं है, एज ए मेंशन मैं ज़रूर जो है इसको यहाँ पे डाल रहा हूँ, लेकिन रिकॉर्ड्स बिल्कुल जो है बताने लायक कुछ है नहीं। सिक्सर्स ने इस वेन्यू पे एक भी मैच नहीं खेला है तो वो इस वेन्यू पे बिल्कुल नए होंगे, सो ज़रूर जो है वो चीज़ देख के चलना। प्लेयर्स इस वेन्यू पे मैथ्यू वेड और जो है बैंग जो मैकडर्मट है और उसके बाद डार्सी शॉर्ट, तो यही कुछ जो है प्लेयर्स हैं जिनके रन्स बने हुए हैं। और बॉलिंग से नेथन एलिस, बोलैंड, मेरेडिथ और डार्सी शॉर्ट, इन्हीं के परफॉर्मेंस थे। टीम न्यूज़ की तरफ बढ़ते हैं तो होबार्ट हरिकेन्स की तरफ से अभी स्क्वाड जो है अनाउंस नहीं हुआ है, तो ये चीज़ हमें देखनी पड़ेगी, अभी वेट करना पड़ेगा कि स्क्वाड कभी तक आएगा। अभी तक स्टिल जो है यहाँ पे अनाउंस नहीं किया है, सो उसका वेट करते हैं कि पहले मैच के लिए इनका स्क्वाड अनाउंस हो। ओवरऑल अगर पूरे सीजन का स्क्वाड देखोगे तो ये रहा आपके स्क्रीन के ऊपर, ये स्क्वाड है पूरा।
Matthew Wade, Scott Boland, Harry Brook जो इंग्लैंड के प्लेयर हैं, और उसके बाद जो है यहाँ पे जॉर्डन थॉम्सन और लामिचाने इनके ओवरसीज़ प्लेयर्स में से रहने वाले हैं। टिम डेविड और Nathan Ellis, Peter Handscomb, Caleb Jewell और उसके बाद जो है जॉश कान, जो रिसेंट जो इनका स्टार्स के अगेंस्ट एक मैच हुआ था उसमें जॉश कान ने जो है तीन विकेट I guess निकाले थे सो बॉलिंग से प्रैक्टिस मैच में, तो इस प्लेयर के ऊपर ज़रूर नज़र रखना कि ये जो है काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस कर सकता है। और हैरी ब्रूक का जो डोमेस्टिक में जो अभी आ, उनका काउंटी में मैचेस थे वहाँ पे काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस है, फॉर्म बहुत अच्छा है हैरी ब्रूक का, तो उनके ऊपर भी नज़र रखना। और जॉर्डन थॉम्सन बॉलिंग भी कराते हैं और बैटिंग भी जब आती है तो अच्छी खासी हिट्स लगा सकते हैं, सो जॉर्डन थॉम्सन के ऊपर भी आपको नज़र ज़रूर बनाए रखनी है। बॉलिंग डिपार्टमेंट में अगर मैं, मैं बात करूं तो जॉश कान का तो आपने मैंने बता दिया, ये अंदर आएंगे तो ज़रूर जो आप देख लेना क्योंकि रिसेंट में इनका प्रैक्टिस मैच में अच्छा परफॉर्मेंस गया था। लामिचाने तो एवरग्रीन रहते ही हैं, इस खास करके ऑस्ट्रेलियन पिचेस पे काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड है उनका। और बॉलिंग से रेले मेरेडिथ इनके लिए स्टार परफॉर्मर निकल के आ सकते हैं। उसके अलावा अगर देखा जाए तो मैं यहाँ पे नेथन एलिस और उसके बाद जो है यहाँ पे स्कॉट बोलैंड, ये तीन मेन इनके पेस बॉलर्स में से मैं इनको रखूँगा। इसमें से खास करके नेथन एलिस और जो है रेले मेरेडिथ मेरे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे, डेथ ओवर्स ये संभाल सकते हैं इनकी टीम के लिए। सिक्सर्स की तरफ से मैं बात करूं तो इनका लास्ट मैच काफ़ी सही गया था और की प्लेयर्स में से मैं बात करूं जेम्स विंस, जॉश फिलिपे और स्टीव ओकीफ होने वाले हैं। और स्क्वाड में अगर देखो तो इन्होंने अनाउंस किया है स्क्वाड, और ये कुछ जो है इनका जो है बहुत लंबा चौड़ा स्क्वाड इन्होंने अनाउंस किया है, तो ज़रूर देख लेना। इसमें से कुछ ज़्यादा कुछ चेंजेस नहीं है। और स्टीव ओकीफ हैं, फिलिपे हैं लास्ट मैच की प्लेइंग इलेवन से, जॉर्डन सिल्क विंस और जो है यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे हेडन कर भी हैं और क्रिस जॉर्डन हैं, अगेन हेनरिकस हैं और उसके अलावा Jack Edwards, Tom Curran, Christian और एबॉट, तो ये कुछ प्लेयर्स हैं। और उसके अलावा यहाँ पे मिकी एडवर्ड्स भी हैं, डैनियल ह्यूजेस जो लास्ट मैच में खेल चुके हैं, then उसके अलावा बेंजामिन मेनेंटी है और जो है उसके अलावा देखा जाए तो लॉरेंस नील स्मिथ और लॉयड पोप, लॉयड पोप भी एक लेग स्पिनर है और निक विंटर भी अवेलेबल हैं। सो ये भी जो है यहाँ पे कुछ ऑप्शन में ज़रूर रखेंगे, लेकिन ओवरऑल जो लास्ट मैच में प्लेइंग इलेवन रही थी उसी हिसाब से खेलने चाहिए, मेरे को कोई ज़्यादा यहाँ पे चेंजेस लग नहीं रहे हैं। ट्वेंटी हिस्ट्री में चौदह मैचेस खेले गए हैं, हरिकेन्स ने आठ जीते हैं, सिक्सर्स ने पाँच, तो ओवरऑल रिकॉर्ड काफ़ी सही है। इस वेन्यू पे अभी तक कोई भी मैच जो यहाँ पे खेला नहीं गया दोनों टीम्स के बीच में। हरिकेन्स का रिकॉर्ड काफ़ी डिसेंट है क्योंकि देखो लास्ट के पांच मैचेस में भी चार मैचेस उन्होंने जीते हुए हैं अगेंस्ट सिक्सर्स, और वो भी डिफेंड करके जो यहाँ पे मैचेस को विन किया है, तो डिफेंड करना एक थोड़ा बहुत जो है डिफिकल्ट टास्क रहता है, लेकिन उन्होंने किया हुआ है। हरिकेन्स एक सौ अठासी बनाया, रिसेंट जो मैच खेला था मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड पे एम सी जी पे हुआ था और हरिकेन्स ने एक सौ अठासी बनाया था और सिक्सर्स एक सौ इक्यासी पे उनको रोका था और सात रन से मैच को विन किया था। बैटिंग से परफॉर्मेंस मैथ्यू वेड और डार्सी शॉर्ट एवरग्रीन ये जो है काफ़ी कंसिस्टेंट रहे हैं थ्रू आउट the seasons जितने भी हुए हैं हरिकेन्स के लिए, ओपन करते समय खास करके अच्छे रहते हैं। और सिक्सर्स की तरफ से देखा देखा जाए तो यहाँ पे फिलिपे विंस ह्यूजेस कुछ खास नहीं कर पाए थे और ऑनरिकेस ने अच्छा किया था और उसके बाद जो जॉर्डन सिल्क इनका परफॉर्मेंस, तो यही मिडल ऑर्डर में थोड़े बहुत रन बनाए। बॉलिंग से मेरेडिथ और बोलैंड, then उसके बाद नेथन एलिस, लामिचाने, इनको विकेट्स मिले थे हरिकेन्स की तरफ से। सिक्सर्स की तरफ से देखा जाए तो शॉन एबॉट, ड्वार्शियस और जो है यहाँ पे डैनियल क्रिश्चियन को विकेट्स मिलते हुए।
बेलेराइव ओवल होबार्ट का मैच है, दो हज़ार बीस में एक मैच है, हरिकेन्स एक सौ अठहत्तर बनाया और एक सौ बासठ पे अगेन सिक्सर्स को रोका। तो ये एक स्पेशलिटी है, रोकना जो डिफेंड करना टास्क होता है बहुत हार्ड है टी ट्वेंटी फॉर्मेट में, खास करके जब ना रात के मैचेस होते हैं वहाँ पे बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट होता है, क्योंकि ड्यू वगैरह का फैक्टर जो है बहुत ज़्यादा जो है यहाँ पे सपोर्ट कर जाता है चेजिंग साइड के लिए। तो इसी वजह से मैं यहाँ पे थोड़ा डिफेंड करना जो है मैचेस में बहुत ही ज़्यादा हार्ड टास्क मानता हूँ, खास करके बीस ओवर के मैचेस में तो बहुत ही ज़्यादा हार्ड है। और हरिकेन्स की तरफ से बैटिंग से देखो तो हैंड्स कम है और टिम डेविड, भाई ये बंदा ना रिसेंट में बहुत ही अच्छे फॉर्म में चल रहा है, तो ज़रूर जो इसके ऊपर नज़र बनाए रखना। तो ये एक है तिमोथी डेविड, सो ज़रूर जो है ये बंदे का आप परफॉर्मेंस रिसेंट में देखे होंगे, काफ़ी तगड़ा परफॉर्मेंस कर रहे हैं, तो ज़रूर जो है इनके ऊपर ज़रूर नज़र बनाए रखना। प्लेइंग इलेवन में आ सकते हैं और आएंगे तो ज़रूर आपके टीम का पार्ट होने चाहिए। सिक्सर्स की तरफ से जॉश फिलिपे और एडवर्ड्स एडवर्ड्स देखिए काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं, लेकिन अभी ज़्यादा मौके नहीं मिलते हैं because of overseas player और जो इंटरनेशनल प्लेयर्स हैं खास करके उनके परफॉर्मेंस की वजह से जो है इनको थोड़ा ज़्यादा जो है यहाँ पे मौके नहीं मिलते, तो वो एक चीज़ है, वरना ये जब भी आते हैं काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस करके जाते हैं। जेम्स विंस और जो है इस मैच में एडवर्ड्स का ही परफॉर्मेंस है। बॉलिंग से देखा जाए तो मेरेडिथ एलिस और जो स्कॉट बोलैंड को विकेट है हरिकेन्स की तरफ से, और सिक्सर्स की तरफ से देखो तो बेंजामिन मनंटी और बेन ड्वार्शियस और स्टीव ओकीफ और जो है डैनियल क्रिश्चियन को जो है विकेट मिलते हुए। इसमें से ड्वार्शियस, ओकीफ और डैनियल जो क्रिश्चियन है ये काफ़ी कंसिस्टेंट है, और मनंटी भी ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ही कुछ एक्सप्रेस पेस के साथ आते हैं, तो काफ़ी डिसेंट जो है पेस के साथ डालते हैं, तो तो ज़रूर जो है यहाँ पे अच्छे खासे विकेट इनको भी मिल जाते हैं मीडियम पेस के चलते। Then trigger park Allison Alice Springs में एक मैच हुआ था दो हज़ार उन्नीस में, हरिकेन्स ने एक सौ उनतीस बनाया था और एक सौ चार पे, देखो इतना छोटा टोटल था और उसको भी डिफेंड किया और मैच को विन किया सिक्सर्स जैसी टीम के अगेंस्ट, जहां पे Josh Philippe, Daniel Hughes, Vince, Henriques, Jordan Silk जैसे प्लेयर्स हैं, और लास्ट में आके अबॉट सॉरी यहाँ पे एबॉट और ड्वार्शियस, टॉम करन जैसे हिटर्स भी हैं जो आके बहुत अच्छे लंबे छक्के लगा सकते हैं। सो, ज़रूर हरिकेन्स के बॉलर्स ने ओवर the years काफ़ी अच्छा काम किया है, तो देखना होगा वो लेगेसी को कैसे कंटिन्यू कर पाते हैं इनके अभी के बॉलर्स जो नैथन एलिस और रेले मेडिथ और स्कॉट बोलैंड के ऊपर काफ़ी ज़्यादा चीज़ें डिपेंड करेंगी, और मिडल ओवर्स में संदीप लामिचाने के ऊपर भी बहुत ज़्यादा जो है निर्भर करने वाले हैं। डार्सी शॉट का इस मैच में बैटिंग से परफॉर्मेंस हरिकेन्स की तरफ से, बॉलिंग से रेले मेरेडिथ को एक विकेट मिला है। सिक्सर्स की तरफ से देखो तो बैटिंग से कुछ खास परफॉर्मेंस है नहीं, बेंजामिन मनंटी और जो है यहाँ पे जॉर्डन सिल्क और जॉश फिलिपे को कुछ रन्स मिले हैं ज़रूर, लेकिन ऑड इवन ज़्यादा कुछ खास नहीं है। बॉलिंग से ड्वार्शियस और जो है बेंजामिन मनंटी और टॉम करन को दो दो विकेट और शॉन एबॉट को तीन विकेट मिलते हुए इस मैच में। सिडनी क्रिकेट ग्राउंड यानी एस सी जी का मैच है दो हज़ार उन्नीस, होबार्ट हरिकेन्स ने एक सौ बहत्तर बनाया और होम वेन्यू पे सिडनी सिक्सर्स ने चेस किया और मैच को विन किया। हरिकेन्स की तरफ से Matthew Wade, Darcy Short open करते हुए काफ़ी अच्छे इनके रन्स आए, पार्टनरशिप I. Then उसके बाद जो है बेन मैकडमट जो वन डाउन टू डाउन पे खेल रहे थे सॉरी। सो उन्होंने वहाँ पे परफॉर्मेंस किया और बॉलिंग से कुछ खास नहीं था हरिकेन्स की तरफ से। करंट स्क्वाड से तो आ, कोई बॉलर है नहीं वहाँ पे ज़्यादा। बोलैंड उस टाइम पे I guess नहीं थे, हाँ दो हज़ार उन्नीस में I guess इनकी टीम में थे नहीं, वो स्टार्स में थे I guess, या दो हज़ार अठारह में थे <laughs> जो भी थे तो, तो पहले स्टार्स में थे। सो यहाँ से ज़्यादा परफॉर्मेंस बॉलिंग से नहीं आई है। सिक्सर्स की तरफ से देखा जाए तो काफ़ी अच्छे प्लेयर्स यहाँ पे निकल के आए हैं because यहाँ पे विन किया है मैच को। जॉर्ज फिलिपे विंस, इनके बड़ी पार्टनरशिप हुई थी और वही काफ़ी था कि यहाँ पे जो है वन डाउन पे जो पार्टनरशिप हुई वो ही जो है यहाँ पे इनको पूरा जो है नैया लगा गई किनारे। और बॉलिंग से देखो तो बेंजामिन मनेंटी, ड्वार्शियस और शॉन एबॉट और टॉम करन सबको एक एक विकेट मिला था। सो बॉलिंग से भी काफ़ी सब जो है यहाँ पे विनिंग मैच में काफ़ी सही परफॉर्मेंस है। दो हज़ार उन्नीस का इकलौता मैच, एक और मैच है जहां पे जो है ये होबार्ट हरिकेन्स के जो बेलराइव ओवल में I guess ये मैच था। सिडनी सिक्सर्स एक सौ इकसठ बनाया और जो है यहाँ पे होबार्ट हरिकेन्स जो है चेस किया मैच को, विन किया पाँच विकेट से। परफॉर्मेंस में डैनियल ह्यूजेस का परफॉर्मेंस है सिक्सर्स की तरफ से और बैटिंग से और कुछ ज़्यादा खास परफॉर्मेंस नहीं। मोसेस हेनरिकेस के थर्टी ऑड रन, उसके अलावा ज़्यादा नहीं। बॉलिंग से ड्वार्शियस और टॉम करन ओकीफ को एक एक विकेट और शॉन एबॉट को दो विकेट। हरिकेन्स की तरफ से डार्सी शॉर्ट का परफॉर्मेंस है और बॉलिंग से अगेन कोई जो है यहाँ पे परफॉर्मेंस ज़्यादा है नहीं। हेड टू हेड लीडर्स में यहाँ पे बहुत ज़्यादा अच्छी जो चीज़ है आपको देखनी है, डार्सी शॉर्ट का परफॉर्मेंस देखो, सात इनिंग्स इन्होंने बैटिंग की है अगेंस्ट यहाँ पे जो सिडनी सिक्सर्स तीन सौ बाईस रन्स बनाए हैं, छियालीस का इनका एवरेज है और सात में से इनका जो कन्वर्जन है वो देख लो, यहाँ पे छः बार जो है थर्टी प्लस का इन्होंने स्कोर क्रॉस किया है, जिसमें से चार फिफ्टी और दो बार थर्टी प्लस का स्कोर है, यानी पचास के अंदर आउट हुए। तो ओवरऑल सात में से छः बार कंसिस्टेंटली परफॉर्म करना ये दर्शाता है कि कहीं ना कहीं बहुत अच्छे प्लेयर हैं। आज के मेरे लिए अगर खेलते हैं तो ज़रूर कैप्टन होंगे और मोस्टली टीम्स में ज़्यादा मैं रोटेशन में इनको सी वी सी में ट्राई करूंगा क्योंकि स्टैट्स सजेस्ट कर रहे हैं इनको। और उसके अलावा जॉर्डन सिल्क का भी काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस है, नौ इनिंग्स में जो है पांच बार इन्होंने थर्टी प्लस का स्कोर क्रॉस किया है और Matthew Wade same goes with him, चार इनिंग में तीन बार इन्होंने भी क्रॉस किया है। उसके अलावा ऑनरिकेस और जो जेम्स विंस, डैनियल ह्यूजेस और फिलिपे, सबका डिसेंट परफॉर्मेंस है। सिक्सर्स की तरफ से उतना ज़्यादा अच्छे रिकॉर्ड्स नहीं देखने को मिले, एक ही रीज़न है कि इनका रिकॉर्ड हेड टू हेड में थोड़ा फीका है इसी वजह से, वरना ओवरऑल इंडिविजुअली देखो तो जेम्स विंस भी अपने दिन पे बहुत अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं। जॉश फिलिपे लास्ट मैच में दिखा चुके हैं क्या कर सकते हैं, तो ज़रूर जो है इनको भी आपको रोटेशन में रखना होगा सी वी सी के ऑप्शंस में से। बॉलिंग में शॉन एबॉट बहुत ही ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस कर चुके हैं, आठ इनिंग में चौदह विकेट्स हैं इनके। और उसके बाद है बेन ड्वार्शियस सेम टीम से, आठ इनिंग में ग्यारह विकेट इनके भी हैं, काफ़ी अच्छे बॉलिंग दोनों जो है पे कर चुके हैं। और नेथन लायन अवेलेबल नहीं है, टेस्ट में अवेलेबल हैं तो वो यहाँ पे नहीं रहेंगे। स्टीव ओकीफ आठ इनिंग में छः विकेट, काफ़ी डिसेंट परफॉर्मेंस, लास्ट मैच में बहुत अच्छा किया है, लेकिन इस मैच में थोड़ा बहुत आपको देख के चलना होगा। ड्रॉप करना चाहते हो तो कर भी सकते हो क्योंकि ज़्यादा अच्छे रिकॉर्ड्स उतना ज़्यादा लग नहीं रहे हैं। Scott Boland, Tom Curran, Nathan Ellis तीनों को चार चार विकेट मिले हैं और इनिंग का बस जो है फ़र्क आपको देखने को मिलेगा। तो बस यही है रिकॉर्ड्स। मैचअप्स में देखा जाए तो यहाँ पे ज़्यादा कुछ नहीं है, बिल्कुल डार्सी शॉर्ट का जो परफॉर्मेंस है शॉन एबॉट के अगेंस्ट थोड़ा बहुत फीका रहता है। उसके अलावा बेंजामिन मेनेंटी भी उनको दो बार आउट कर चुके हैं। मैथ्यू वेड जो है वो दो बार आउट हुए हैं शॉन एबॉट के अगेंस्ट, और पीटर हैंड्सकॉम जो है वो डॉर्शियस एबॉट और जो है ओकीफ के अगेंस्ट आउट हो चुके हैं। मॉसिस एनरिकेस दो बार लामिचाने के अगेंस्ट और जेम्स विंस जो है वो एक एक बार जो है रेले मेडिथ, नेथन एलिस और लामिचाने के अगेंस्ट आउट हुए हैं। जॉश फिलिपे, स्कॉट बोलैंड और लामिचाने के अगेंस्ट एक एक बार आउट हो चुके हैं। सो यही है कुछ मैचअप्स जो मेरे को मिले, हाईलाइटेडली मैंने इनको यहाँ पे डाला हुआ है ड्राफ्ट टीम में। अब देखो मैथ्यू वेड के रिलेटेड मेरे पास ज़्यादा जो है यहाँ पे न्यूज़ नहीं है। रिसेंट में थोड़ा बहुत जो यहाँ पे गॉन थ्रू ये जो है थोड़ा बहुत इंजरीज से रहते हैं, तो ये चीज़ नहीं है। और टेस्ट के लिए भी I guess इनको रिजर्व में रखा गया है। सो पूरे अगर ओवरऑल स्क्वाड में है एशेज़ के लिए तो दूर जो मैथ्यू वेड नहीं रहेंगे, लेकिन अब जो प्लेइंग इलेवन अनाउंस कर दी है ऑस्ट्रेलिया ने तो I guess यहाँ पे जो है मैथ्यू वेड रिलीज़ होंगे और हो चुके होंगे I guess. वो पूरा स्क्वाड जो है वो पूरा कैरी ऑन नहीं कर रहा है। सो I guess यहाँ पे जो है मैथ्यू वेड अवेलेबल रहेंगे इस मैच के लिए मेरे को लग रहा है, इसीलिए मैंने टीम में पिक किया है। बाकी मेरे को इनके रिलेटेड मैंने सर्च किया तो ज़्यादा न्यूज़ मिली नहीं है, इसी वजह से टू बी ऑनेस्ट मैंने इनको बस रखा है टीम में। सी वी सी के ऑप्शन में भी डाल रहा हूँ, तो आप ज़रूर जो है देख लेना। अगर नहीं खेलते हैं तो मेरे को फिर बाद में आके जो है गलियारा नहीं कि ये गलत है, तो अपडेट नहीं मिला मेरे को, मैंने ट्राई किया ढूंढने का तो ज़्यादा नहीं मिला, इसलिए मैंने इनको रखा है बस। डार्सी शॉर्ट भी है मेरी टीम में और जॉश फिलिपे, जेम्स विंस और जो यहाँ पे हैरी ब्रुक, इनका मैंने रिसेंट फॉर्म बता दिया, काफ़ी तगड़ा है। इनकी जगह आप दूसरा प्लेयर पिक करना चाहते हो नो डाउट आप कर लो, प्लेइंग इलेवन अगर नहीं रहते हैं ये, लेकिन मेरे को लग रहा है रहने चाहिए प्लेइंग इलेवन में। और टिम डेविड रिसेंट में इनका फॉर्म काफ़ी अच्छा रहा है, इसीलिए मैंने इनको भी पिक किया है। और यहाँ पे मॉसिस एनरिकेस मैंने रखा है, ऑलराउंडर सेक्शन से लास्ट मैच में काफ़ी सही परफॉर्मेंस किया है। और उसके बाद जो स्टीव ओकीफ, आप चाहो तो ड्रॉप भी कर सकते हो, मैं यहाँ पे रेकमेंड करूँगा आप ड्रॉप ज़रूर करना। और अगर बेन डॉर्शियस आते हैं तो पहला पिक मेरा वो रहेंगे, या आप जॉर्डन पिक करना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो इनकी जगह, काफ़ी अच्छा वो जो है चॉइस बन सकते हैं, because इस वेन्यू पे पेसर्स का अच्छा रिकॉर्ड है, तो ज़रूर जो है आप यहाँ पे ज़रूर ट्राई करना कि जॉर्डन ले लो आप ओकीफ की जगह, तो अच्छा रहेगा। शॉन एबॉट और नेथन एलिस मेरी टीम में रहने वाले हैं। और मैं यहाँ पे स्कॉट बोलैंड कैसे भी ऐड करना चाहता था, या रेले मेरेडिथ, ये भी मैं ऑप्शन में रख रहा हूँ, तो आप यहाँ पे लामिचाने ओकीफ को ड्रॉप करके जो है रेले मेरेडिथ और जो है जॉर्डन पिक कर सकते हैं। पेसर अगर आप बिल्कुल जो है लेके जाना चाहते हैं तो ये कर सकते हो। और मे बी मैं जो है यहाँ पे टॉस के बाद ये करने वाला हूँ चेंज, तो ज़रूर जो है टॉस देखूँगा, उसके बाद जो है बॉलिंग फर्स्ट बॉलिंग सेकंड के अकॉर्डिंगली मैं चेंजेस ज़रूर करूँगा। सेफ स्मॉल के लिए कैप्टन या वाइस कैप्टन अगर देखो तो डार्सी शॉर्ट, जॉश फिलिपे और मैथ्यू वेड को मैं यहाँ पे रख रहा हूँ, तो ज़रूर इनमें से आप बना सकते हो। अगर ये प्लेइंग इलेवन का पार्ट है तो ज़रूर आप इनको लेके चलना। रिस्की सीवीसी ऑप्शंस में से देखा जाए तो मॉसिस एनरिकेस, शॉन एबॉट और जो है टिमोथी डेविड, जो टिम डेविड है, ये भी आपके लिए रहने वाले हैं, क्योंकि इनका रिसेंट में जो फॉर्म है वो काफ़ी अच्छा रहा है, इसलिए मैं इनको डाल रहा हूँ। लास्ट मैच में मैंने शॉन एबॉट को बताया था और स्मॉल लीग में मैं इवन कैप्टन लेके गया था और काफ़ी अच्छा वो पे आउट किया मेरे लिए। तो ज़रूर जो है आप बॉलर को भी कैप्टन या वाइस कैप्टन बना सकते हैं, क्योंकि वो अगर तीन विकेट निकालता है तो काफ़ी अच्छे आपके लिए पॉइंट देके जा सकता है, जो पचास रन बनाने के बाद जो एक बैट्समैन देता है, जो कि बहुत ही रेयर सिनेरियो में कोई एक बैट्समैन जो है आपको प्रिडिक्ट करना पड़ेगा।
लेकिन एक बॉलर जो है वो तीन विकेट कभी भी निकाल सकता है। सो ज़रूर जो है आप बॉलर को कैप्टन रखना चाहते हैं स्मॉल लीग में, ये भी अच्छा ऑप्शन है, आप लेके चल सकते हैं। ग्रैंड लीग में कुछ प्लेयर्स, कुछ नहीं बहुत ज़्यादा प्लेयर्स हैं ये बेसिकली। अब इनमें से प्लेइंग इलेवन और स्क्वाड नहीं अनाउंस हुआ, ये मेरे लिए सबसे बड़ा दिक्कत था कि हरिकेन्स की तरफ से स्क्वाड नहीं अनाउंस हुआ है, तो मैं यहाँ पे लेमन बी को भी डाल रहा हूँ। आपने रिसेंट में the hundred अगर खेला होगा या देखा होगा या फॉलो किया होगा बेसिकली, तो आपको पता होगा टॉमी लेमन भी जो है क्या कर सकते हैं, बहुत ही तगड़े हार्ड हिटर हैं। तो ज़रूर जो अगर आते हैं तो ज़रूर आप इनको लेना। हैरी ब्रूक का भी सेम सिनेरियो है, बहुत अच्छे बैट्समैन है, डिस्ट्रक्टिव है और रिसेंट में इनका जो फॉर्म है वो बहुत ही मेरे को इंप्रेसिव लगा, इसीलिए मैंने इनको डाला हुआ है टीम में। और जो है आप ग्रैंड लीग के रोटेशन में ज़रूर ट्राई करना। बेन मैकडर्मट का परफॉर्मेंस इस वेन्यू पे जब भी लास्ट दो मैचेस में आपने देखा था काफ़ी अच्छा था, तो इसीलिए मैं इनको भी डाल रहा हूँ ग्रैंड लीग के पिक्स में। जॉर्डन सिल्क जब मैच फंसता है, और जो कि आज मेरे को लग रहा है जब रिकॉर्ड्स इतना अच्छा है, रिकॉर्ड्स इतने मतलब फेवर में है यहाँ पे हरिकेन्स के, तो कहीं ना कहीं विकेट्स जल्दी जा सकते हैं। जॉश फिलिपे और जो है ह्यूजेस वगैरह जल्दी आउट हो गए टॉप से, तो प्रोबेबली जॉर्डन सिल्क और मॉसेस एनरिकेस और यही कुछ बैट्समैन बचेंगे आपके लिए, जो डैनियल क्रिश्चियन जो नीचे से आके कुछ अच्छे रन्स बनाएं और पार्टनरशिप बिल्ड करें, तो वैसे सिनेरियो में जॉर्डन सिल्क काफ़ी अच्छे चॉइस बनते हैं। और बॉलिंग से बहुत सारे पिक्स है, डॉर्शियस प्लेइंग इलेवन में आए तो ज़रूर पिक करना। टॉम करन और जॉर्डन आप चाहो तो ओकीफ की जगह स्मॉल लीग में भी ट्राई कर सकते हो। टॉम करन स्पेशली बहुत ही अच्छे बैट्समैन भी हैं, तो बैटिंग भी बहुत अच्छी कर लेते हैं, तो ज़रूर इनको ट्राई कर सकते हो। स्कॉट बोलैंड, रिले मेरेडिथ और नेथन एलिस तीनों ही जो स्पेशलिस्ट हैं अपनी टीम के लिए, तो ज़रूर जो इनको आप डेथ ओवर में डालते हुए ज़रूर देखेंगे, ज़रूर जो पिक करना। और बेन डॉर्शियस खास करके प्लेइंग इलेवन में आते हैं, किसी की जगह किसी की जगह भी रिप्लेस किए जा सकते हैं पॉसिबली, अगर आए तो ज़रूर जो इनको भी आप बिना भूले ट्राई ज़रूर करना, बहुत अच्छे लेफ्ट आर्म जो है बॉलर हैं। सो ये थे स्टैटिस्टिकल प्रीव्यू आपके सामने, मैंने सारे स्टैट्स खोल के रखे। आपको अगर वीडियो सही लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा तो जो वीडियो को लाइक करना, और अगर चैनल पे कोई न्यू है तो सब्सक्राइब जरूर करो। ऑब्वियसली ये सारी चीज़ें मैं बोलता ही हूँ। और टेलीग्राम पे ज़रूर फॉलो करना चाहते हो तो ज़रूर फॉलो कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन और पहला कमेंट में लिंक आपके लिए पिन किया गया है। सो that's it, video को रैप अप करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और न्यू अपडेट्स के साथ। Until then tata bye bye, take care and love you three thousand किया गया।